यहेलो फ्रेंड्स वागत अदका my project is deeper फ्रेंड्स आज से हम एक नया tutor सुरू करने जा रहा है blood bank management system इसके पहले भी भी blood bank management system के फ़र एक project बनाया था जिसमें हमने उसका advanced panel discussion किया था आध बता था हूँ जो मनें हमारे previous section में जो बनाया था वह इस तरह का एक system हुएंग में इसे युजर नेम देन पास़र डालते थे लॉगिन करते थे यह न करते थे घंसके बाद अधर से मेनेज करते हैं सब्क्रदार करệnाइस करते थे लिए सब हमें पीडियो Click पर बनाया था देन अब हम इसका Onu अब हम इसका यूजर व्यू मनाएंगे तो इसके उपर है तो यूजर व्यू बनाने के लिए हम आपको बताया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिशन में आपको लिंक मिलेगी जहां से आप इसका प्रिविश वीडियो देख सकती है इसे कि अधे है तो या यूजर के ऊध़ साथ करते हैं हैं तो सक्नेश हम चलते हैं सितरों करें दे हैं यहांस को डिलीट कर देता हूं और यहां पर हम बना लेते अ कि यूजर नाम से देन इक्स यूजर के अंदर हम कुछ फोल्ड़ करेंगे जिसमें उपे लाओगा इमेज इमेज दैन ऐसे तो आई हम सब्सक्राइब करते हैं तो यहाँ जाते हैं देन इमेज तो स्टार्ट करते हैं बनाना तो मैं अपना सब्लाइन टेक्ट ओपन करता हूं देन एक निव फैलम क्रेट करेंगे उसे में होई स्टोर करेंगा देन इसके लिए हम जाते हैं स्टार्ट्र। मैं या पर हम फाइल करते हैं इंडेक्स डॉर पी एश भी देन यह परहम बेशीक इस्टीमिल में इसट्रीक्ट चेक्रेट करेंगे देन यह पर लिए रिए लिए इसके बाद हम यहां पर css लिंक करेंगे तो हम यह लिखते हैं लिंक देन यहां पर लिखिंगे css-style.css और हम इस फाइल को क्रेट करेंगे तो हम सेव करते हैं से इसके बाद हम आते हैं बोडी में और यहां पर हम स्टाइल करेंगे देन इसको एक क्लास देंगे हेडर देन उसके बाद एक और डियुक्रेट करेंगे देन इसको क्लास देंगे बैनर देन इसके बाद एक और हमारा डी होगा जिसे हम ग्राश देंगे यह थिए अवर प्टेश नर देन इसके बाद हमारा एक और डियुक्रेट होगा इसमें फिटरोगा एक डिवनेगा इसके आम क्लास देंगे फुटर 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 देन डेंट एडर 2Be monarch है देन यहां पान में देंगे इन अगैन कंटेनर जो किंटेनर ओ 1986 का ऊप nellिखते हैं तो यहां पर भी लिखता हूं यह와 ढूंस सदम्रार उसकाा जिसमारी सार्पाइल से इंगर में संद्धोर से दीक्सर बना या फिस है अभी उस्तिा योई सब्सक्राइब our होगा वह वह रेड और तो कलर होगा वह होगा वाइट देन सेमिकॉलण इसके बाद हम सेकंड सी असल लिखेंगे हमारे बेनर के लिए तो जो बेनर होगा इस पर हमें इमेज लाएंगे लेकिन अभी हम केवल बेग्राउंड एक कलर देखे एसे सोड़ रहा है तो इसकी जो हा गई होगी वो होगी इसकी 400 पिक्सल तेन bedroom फिर यह थे रह रहा है देन इसके बाद हम बात करते हैं container प्याइल當 लिखेंगे तो हम इसे कर देते हैं अभी इसे यलो कर देते हैं इसका बेक्गांड देते हैं यलो यलो देन बे कंटेनर के अगर हम बात करें तो इसकी जो विट्थ होगी अब तो फोगी है हुंडड़ परसेंट दें जो हाइट होगी हाइट होगी थ फिक्सल्स देने के बाद हम बात करते हैं डॉट फूटर की तो फूटर क्लम से लिखेंगे तो जो हमारा हुटर होगा उसकी जो विट्थ होगी वह होगी 100% देन जो इसकी हाइट होगी हाइट होगी 100 पिक्सल देन बेक्ग्ड्राउंड होगा इसका रेड देन इसका जो कलर होगा और वह वाइट वह वाइट वाइट दिन से और अगर अगर हम यहां पर भी से ऑपर से पड़े देखते हैं कि हमारे जो पेइंज उसकी यह पैलाइ उपिछ कर ले तो सब्काइब को यहां पर देखिए इस तरह से यह आच उपर यहां पर 100 और फिक्सल का यहांपर फुटर बन चुका है ध Moo Bh自已經Cuad मैं वायचेiller है नंकर हमारा टीव है और यहांपर हमारा हेडर है देंगे टो यहांपर कंटेनर है तो prisoner दिखlio दिव इसको विप्लास देते इसको विप्लास देंगे लोगो देन सेकंड जो दिव होगा उसमें होंगे नेविएशन्स मेन्यू तम यह इसको नाम देते देन नेव देन यहां पर हम लिए देन ब्लॉड बैंक system then navigation मनाते है हम यह से तो हम यह लिए ल देन लाई देन इसके तरह में खटिक देंगे और यहां पर अभी हम है देते हैं और सब्सक्राइब लिखते हैं कॉन्टेक्ट अस है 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 देन अब हम इसकी से से लिखेंगे तो हम इसे लिए स्टाइल और सीस्ट मिलाते हैं देनां यह से लिखते तो जो हमारा यूल के अंदर जो एलाई है उसकी जो विट्थ है वह कर दो 25 परसेंट तो चार है तो 100 परसें में जाएंगे देन जो हाइट है इसकी वह कर दो पचास पिक्सल देन उसका जो लाइन हाइट है सब्सक्राइब हम इसको नॉर्मल हम इस कंडिशन पर इसका आउट पू आप देखिंगे इसरे तो डिए तो यहीं तो डूकर देखिंगे देन इसके बाद हम लिग देने इसका लिस्ट अस्ताया स्की कर देंगे तो आप दिखिए बुलेट तॉ इसमें देहाँ आएंगे देन के बाद हम इसको फलार्ट लेफ्ट देंगे लोट लेफ्ट देने से इस तरह से हो चुक के हैं देन फ्लोट लेफ्ट कराण यह डियू में इसकी CSS आउट हुगी है हां हुच्ण जो है इस यह अरना पूलाएंगी हम इस से शिस्टाइएं में दिक्क्त भाग से अंथ यह जया रही होती घिन अंए मेन्यग नेदा थे रहे हम अब हुआ थständ को अधिन सब्सक्राइब करेंगे तो इसे हम से उपटेन देखें तो यह हमारे बन्च के सब्सक्राइब करेंगे तो यह विद्ट कि एक पी तेक में में कवर करेंगे थे तो यह इस तरह हो रहा है देन इनकी बीच में इसके सिंग जैना होगी तो हम यह लिखिंगे एम पंसेंड ओफ एन बी एस पी जैन से हम कॉपी करते हैं देन इसन नंबर अफ ताइम दिने पेस्ट करेंगे सबी के आगे कि यह आपर थेस्ट यह पर पेस्ट करूंगा से रिम और के बंख सेवर के उसका ओट तक कि देन यह इस तरह सारा है कर देंगे अफ्रेश तो ये इस तरह सा रहे तो हम इसे यह बन रहे है तो हम इसे बहुत ज्यादा ब्हुत जाएगा तो हम इसे भी हम कर दोते हैं और हम इन्ने इसके लिए हम क्या करते है यहां पर हम डियो बनाएंगे इन सभी को आईडी देजाते हम ए लिसे में कॉपी करूंगा सभी का माईडी देंगे वी ए लिए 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 के लिए के लिए जो सखीगे विट्थ होगी, वो कर दो, 25% then जो हाइट है वो कर दो, 50 एक्सल, then slot left कर दो, then इसके बाद से कॉपी करते हैं, then paste, then यहां पर देंगे हम B, then C, then D, then यहां पर अगर हम रिलोट करें से, यह इस तरह रहा है, then लेकिन हमारी CSM फिर दिख्क्त आगई, हम जब float left use कर रहे हैं, तो float left करना हमारी जो CSS है, वो वक नहीं कर रही है, तो हम इसे चेक करते हैं कि float left की दिख्कत आ क्यों रही है, बिसिकली तबर हम देखें, तो float left करने यह रहा रही है, यहां पर ने हमारा header है, then हमने header को CSS दी है, then इसको अगर हम height जाते हैं, जिसकी height होगी, height होगी, हुआ होगी, 100 pixels, then height देने पर यह वक कर रहा है, तो ठीक हम इसके height देते है, then text align center कर देते हैं इससे, then इसे हम copy करते है, then paste, then reload, तो इस तरह से होगा, then height हम कर देते हैं, 50 pixels कर देते हैं, then 50 pixels होगी है, then हम इस हम इस h2 tag में cover कर रही है, जो हमारा logo होगा, वह होगा h2 tag में, h2 tag में, इस तरह से refresh किया, तो इस तरह से होचिगा है, then इसको कर देते हैं, 80 pixels, तो यह हमारा home, then about us, contact us, then help, तो यह इस तरह से हमारे menu बन चुकिए, अब इन्हें anchor tag में लेलते हैं, हमें इन्हें, anchor tag, asref, then as, copy क्या, paste, then यहां पर paste, और यहां पर paste, हम कर देते हैं, then यहां पर कर देते हैं, then अगर हम reload करते हैं, तो हमारे menu बन चुके हैं, लेकिन आपने देखा होगा, कि हमने पहले जब menu बनाये थे, तो हमारे जो normal था, टेक्स्ट हमारे शोर आता, लेकिन अब हमारे menu पर blue color आ चुका है, then उसके underline आ गई है, तो हमें से remove करना होगा, तो इसके लिए हम scissors लिखेंगे, तो यहां पर हम देंगे, text, decoration, जो होगा, इसका हम run देते हैं, text, decoration, run करने से basically इसके नीचे से जो underline है, वो remove हो जाएगी, then उसके बाद हम इसका color set कर दें, तो हम कर रहे देते हैं, white, then save करते हैं, और reload करते हैं, जब तो आप देखिए, यहां पर color जो हमारे, जो menu आ रहा है, उनका white हो चुका है, तो हमारा color set हुआ है, then इसके बाद हमें काम करना, अगला काम यह होगा हमारा, कि जो हमारा banner section है, इसके अंदर हमें एक image को place करना है, तो मैं आपको image बता देता हूं, तो हमें जो image है, वह हमारी image folder के अंदर banner dot, हम इसका extension check कर लेते हैं, तो banner dot, हमारी image है, उसका extension है jpg, तो हमारी image है banner dot jpg, तो हमें हमारे इस project के background में से set करना है, तो हमारे जो due का नाम है, वह है banner, तो हम banner, के हमने CSS लिख रखी है, तो हम जाते है banner की CSS पर, और यहां पर लिखने हम url, देने यहां पर हम image का source path देंगे, तो हम यह लिखने है, img slash banner dot jpg, then इससे करने save करके, अगर हम यह reload करें, तो image नहीं आ रही है, तो हम इसे अब inspect करके हम इसे चेक करेंगे, कि image display क्यों नहीं होई, हम जब इसे inspect करेंगे, तो यहां पर हमारा banner है, तो यहां पर हमारा banner है, यहां पर यहां पर यहां पर पेस्ट करेंगे, तो इस address पर इसे image नहीं मिली, तो हमने image में इसका address क्या show रहा है, आपकर देखें, तो image show रहा, local horse slash bbms slash user slash image की जगा पर आ रहा है, यहां पर css, तो इसके लिए हमें काम करना होगा, क्योंकि हमारे CSS file है, हमने css में इसे use क्या है, और हमारे CSS file है, वो store है हमारे CSS नाम के folder के अंदर, इस folder से image हो रहा है, तो हमें इसे root folder में लाना होगा, तो हमें इसे root folder में लाने के लिए, यहां पर docs command लिखना होगी, double dot slash, और जब में save करके, reload करेंगे, और इस image पर आते हैं, इस जगा पर, और जब में इसे reload करते हैं, तो हमारे image आ चुकी है, तो यह image आ चुकी है, लगिन image की size बहुत ज़्यादा बढ़ी है, तो हम इसे manage करेंगे, तो यहां पर हम लिखते हैं, background, background size, 100%, देखे देखते हैं एक बार, क्या result है, तो 100% से ही है, हमारी manage हो चुकी है, इसके बाद हम यहां पर 20 center में blood bank लिखना है, तो हम जाते हैं हमारे banner due के अंदर, और यहां पर हम h3 take का इस करेंगे, then यहां पर हम लिखेंगे blood bank, आप आपके project according, जो भी आपके project की description हो, आप यहां पर दे सकते हैं, मैं अभी केवल demo के लिए यहां पर blood bank लिख रहा हूं, then यहां पर लिखेंगे, हम align, then यहां पर लिखेंगे center, और से save करके reload करते बेच को, तो यह हमारे भी center में आ चुपा है, then इसका inline styling देंगे, तो मैं आते है style, then इसका जो color है, वह हम तसले white के देखते हैं, white shore आया नहीं, तो refresh करेंगे अगर, मैं आप pointer बन हो गया, then मैं इसे reload करता हूं, तो यह इस तरह से दिख रहा है, then इसके बाद, हम यहाँ पर, बियार टेक का इस करके से, top two bottom लेकाएंगे, then यहाँ बियार टेक का इस करूंगा, then save, then reload करने पर, यह image हो ज्यादा नीचे हो चुगी है, then save, reload, then save, then save, then reload करते हैं, then reload करते हैं, तो हमारा blood bank show or ice cream पर, then थोड़ी सी और से हम, इसे हम H2 टेक में कार करेंगे, तो यहाँ पर मैं लिखता हूं, H2, then H2 टेक को में यह पर close करेंगे, है, H2 टेक को, और दो एक BR हम बढ़ाते हैं यह से, तो इसे copy करूंगा, मैं और यहाँ पर paste करके, then इस यहाँ से reload, तो यह हमारा आ चुका है, then इसके बाद हमें container due हमारा बनाना है, तो हमाते हैं हमारे container due उपर, तो हमें आपर container के लिए हमने सीरसे लिख रखी है, then यहाँ पर हमें कुछ table करेंदा होगी, तो हमें यह लिखेंगे, table, then table के अंदर PR देन यहाँ पर, TD, तो हमें आपर TD होगी, अब TD में हम इसको inline width देंगे, तो हमें इसको 200 pixel, then height 50 pixel, then यहाँ पर हम देदेते हैं, doctor's name, then SM center देंगे, center, then center टेख को हमें, close करते हैं, then इसे हम copy करेंगे, then इसे paste करते हैं, then यहाँ पर हम देंगे, doctors, doctors, mobile, number, then I'm gonna make normal mobile number, address, then, specialization, doctor, doctor का specialization किया है, then इसे हम remove करते हैं, then इसे save करते हैं, वह यहाँ पर reload करते हैं पीच को, हमारे यहाँ पर table आच की है, इसके इसाना थामें से, copy करते हैं यहाँ से, वह यहाँ पर paste करते हैं, अभी मैं सभी जगाँ पर demo लिख रहा हूँ, यहाँ लिख देते हैं, dummy, यहाँ पर देते हैं, then इसका according जो भी फिल्प कना जाते हैं, कर सकते हैं यहाँ पर, save करते हैं, और यहाँ पर आख अगर reload करते हैं, तो यह आ चुका है, then इसके बाद हम इस table को थड़ी style देंगे, तो हम यहाँ से, center take देता हूँ, center, then reload, permittable center माच की है, then इसके बाद हमारा, top section है, यहाँ पर हम इस style देंगे, और इसका जो color है, वह रखेंगे हम red, क्योंकि हमारे जो project है, उसकी प्रिषीमी red है, तो हमें इसका, जो heading text होते हैं, उन्हें भी हमें red रशना चाहिए, जादार हो सके तो जो website होती है, उसमें कम से कम color use करना चाहिए, तो वह ज्यादा user को पसना आती है, इसके बाद हम यह पर बॉल्टे क्यूस करेंगे, तो यह लिखते हैं, बॉल्ट के लिए B, देन close, बॉल्ट, यह लिए लिए बॉल्टे क्लोस होता है, यह लिए बॉल्ट होता है, बॉल्ट यहाँ पर और यहाँ से close, देन refresh के हमारा table बज़ किये, और अगर आप चाहते हैं table में border देना, तो हम यहाँ पर एक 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 ट्यवीड उस करते हैं border, और यहाँ पर लिखते हैं 1pix, then save, then reload, तेही टेमाई table पर border आर्ज किये, देन्स के बाद हम यहाँ पर आएंगे, और यहाँ पर दो BR टेक यूस करेंगे, यहाँ पर एक और BR टेक यूस करेंगे हम यहाँ पर इस पर देने के लिए, इस पर नहीं एक इंटर के लिए, तो यहाँ पर आते हैं हम और यहाँ पर लिखते हैं, अच्टू देग में, doctors, first of years, doctors, information, देन्स हम, align center, देन्स ताइल, कलर करेंगे हम इसका, red, देन्स हमारी, टेबल बन शुकी है, इसके बाद हम footer में text लिखेंगे, तो footer हम बनाएंगे, तो footer के लिए हम यहाँ पर h2 टेक करेंगे, footer में भी, तो हम यह पर लिखने h2, लेंसे हम align center करेंगे, देन्स का जो color, color default हमने css में दे रखा है, color की जबरत नहीं है, project sd, 2018, 19, जिन्सेव, then reload करने पर, copyright रहा है, देन्या पर एक vr take का हम यहाँ पर जूस करेंगे, vr, जिन्सेव, then reload, तो यह हमारा page बन चुटा है, जो हमारा homepage है हमारी website का, इसके बाद हम मारे आने वाली वीडियो में इसके बाकी page cover करेंगे, तो friends, अभी किस वीडियो में इतना ही, अगर आपको वीडियो पर सब्सक्राइब करें, और हमारे चैनल को जूद सब्सक्राइब करें, जो भी नए वीडियो अपलोड करें, उसकी इडरेसन आपको मिलते रहे, thank you for watching, करेंगे झाल